जय हिंद, स्वागत है आपका हमारे इस ePathashala center YouTube channel में। आज हम करेंगे छत्तीसगढ़ का भौतिक विभाजन के संबंध में एक और वीडियो जो हम करने वाले हैं छत्तीसगढ़ के महानदी के चारों ओर जो उच्च भूमियां हैं उसके बारे में चर्चा। इससे पहले हमने भौतिक विभाग का विभाजन पढ़ा है और विभाजन में छत्तीसगढ़ के जो महानदी बेसिन है उस बेसिन के बारे में चर्चा की है कि महानदी बेसिन कैसा है और महानदी बेसिन में कितने सारे मैदान आते हैं, है ना, और उनके भौतिक विभागों के नाम के बारे में हमने चर्चा किया है। आज हम उसी महानदी बेसिन के चारों ओर जो उच्च भूमियां अर्थात उनके चारों ओर जितने भी पहाड़ी इलाका है, चाहे पहाड़ी हो या पठारी हो, है ना, औसतन जो मैदान होता है उससे अधिक ऊंचा वाले क्षेत्र को हम पढ़ेंगे, उसी को कहा जाता है सीमांत उच्च भूमियां। ठीक है, तो चूंकि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ का जो मैदान है या फिर उसको हम छत्तीसगढ़ का बेसिन कहते हैं, बीच का भाग धंसा हुआ है और जो आजू बाजू के या फिर उसके चारों ओर के जो क्षेत्र है वो उठे हुए हैं, इसीलिए हम इसको बेसिन कहते हैं। ठीक है, तो इससे पहले वीडियो में हमने जो बेसिन का जो निचला भाग था, दबा हुआ भाग था, उसके बारे में पढ़ लिया था, चर्चा कर लिया था। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे उच्च भूमि के बारे में। तो सबसे पहले हम उच्च भूमि के बारे में पढ़ेंगे, उत्तरी उच्च भूमि। ठीक है, उत्तरी उच्च भूमि। तो यदि आप देखेंगे तो सीमांत उच्च भूमि का मतलब क्या होता है, तो सीमांत उच्च भूमि का मतलब मैंने आपको बता दिया, छत्तीसगढ़ के मैदान के चारों ओर उच्च भूमियों द्वारा घिरा हुआ है। ठीक है, ये जो मैदान है ये उच्च भूमि द्वारा घिरा, जैसे मैंने यहाँ लिखा है मैकाल, पेंड्रा लोरमी का पठार है, बिलासपुर रायगढ़ का मैदान है, छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हैं, हसदो है। इधर नीचे आएंगे तो आपको दुर्ग उच्च भूमि मिलेगी। उसके बाद महासमुंद धम धमतरी में जितना भी पहाड़ी एरिया है, बलौदा बाजार में आप जाएंगे तो वहाँ आपको सो, सोना खान के जो मैदान है, सॉरी पहाड़ी एरिया है, ये सब आपको देखने को मिलेंगे। तो ये उसकी चारों ओर की भूमियां होंगी। इसी को हम क्या करेंगे, दिशा के अनुसार से पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो उत्तरी उच्च भूमि, उत्तरी उच्च भूमि में क्या आ जाएगा, इसके अंतर्गत आपके बी एस पी मतलब बिलासपुर के एरिए, कोरबा, ठीक है, कोरबा और जो है रायगढ़, ठीक है, इस जिले में जितने भी उच्च भूमियां आती है ये सभी जो है उत्तरी उच्च भूमि के अंतर्गत हमको देखने को मिलता है। ठीक है, उत्तर पूर्व में छुरी और उदयपुर की पहाड़ियां हैं, देख लीजिए ये उत्तर पूर्व होगा। उत्तर पूर्व कहने का मतलब है ये महानदी मैदान है, महानदी मैदान के उत्तर पूर्व में ये देख लीजिए ये छुरी उदयपुर की पहाड़ियां देखने को मिलती है। ठीक है, तो उत्तर में कौन सी पहाड़ी है, उत्तरी उत्तरी पूर्व में छुरी उदयपुर की पहाड़ियां। ये प्रश्न आपको कई बार प्रश्न पूछा पूछा जाएगा, आपको याद रहना चाहिए। क्या है, छुरी उदयपुर की पहाड़ी, उदयपुर की पहाड़ी, ठीक है। अभी फिलहाल हम उत्तरी भाग में देख रहे हैं, तो उत्तरी भाग में क्या है, वो छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हैं। साथ साथ क्या होगा, इसके ना पूर्वी भाग में मांड और केलो नदी द्वारा निर्मित रायगढ़ बेसिन है, ठीक है। ये जो उत्तरी उच्च भूमि है उसमें आपको रायगढ़ में मांड और केलो नदी मिलती है। ये देखिए, ये है आपका मांड या लात होगा ये, ठीक है, ये मांड नदी होगा, ठीक है, ये मांड नदी है। तो उत्तरी भूमि के, ठीक है, उत्तरी भूमि के जो मध्य है उसमें मांड और आ, मांड और केलो नदी के द्वारा एक रायगढ़ बेसिन बनता है। अब यहाँ से आपको दो प्रश्न मिल सकता है। तो प्रश्न कैसे मिलेगा कि रायगढ़ बेसिन किससे निर्मित है, तो ये देखिए रायगढ़ का जो बेसिन है, ठीक है, रायगढ़ का जो बेसिन वाला हिस्सा है वो किससे निर्मित है, तो ये आपके मांड और केलो नदी के द्वारा निर्मित है, ठीक है। मांड और केलो नदी के द्वारा ये रायगढ़ के नदियां बनी हुई है, ठीक है। रायगढ़ की नदियां किससे बनी है, मांड और केलो, सॉरी रायगढ़ का जो बेसिन है वो मांड और केलो नदी से बना हुआ है, ठीक है। अब इसके पश्चिमी भाग में जाएंगे तो हम हसदो नदी द्वारा बना एक हसदो रामपुर बेसिन है। ये देखिए हसदो बेसिन है। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, उत्तरी उच्च भूमि। तो उत्तरी उच्च भूमि हमें आता है आपका छुरी उदयपुर की पहाड़ियाँ और कुछ पहाड़ियाँ जो है रायगढ़ से संबंधित है। और इसी उत्तरी उच्च भूमि के पश्चिमी एरिया में है हसदो बेसिन। ये देखिए ये हसदो बेसिन है, ठीक है, क्या है, हसदो बेसिन है, ठीक है, हसदो बेसिन है। अब यहाँ आपको एक प्रश्न दिखेगा कि चंवर ढाल, एक बार प्रश्न आया था सी जी पी एस सी में कि चंवर ढाल कहाँ पे है। एक मिनट, चंवर, ठीक है, चंवर ढाल के बारे में प्रश्न आया था। तो चंवर ढाल जो है किससे संबंधित है या फिर कौन से जिले में से संबंधित है, तो ये देखिएगा रायगढ़ के दक्षिण उत्तरी भाग में, ये रा, रायगढ़ यहाँ पे जिला है आपके, उसके दक्षिण उत्तरी भाग में ना पर्वतों की एक श्रृंखला है, ठीक है, छोटी छोटी पर्वतों की श्रृंखला है, उसको हम कहते हैं चंवर ढाल। तो क्या हो जाएगा इसका ज्योग्राफिकल एरिया, रायगढ़, ठीक है, रायगढ़ जिले में एक पर्वतों की श्रृंखला है कटी फटी, उसी को कहा जाता है चंवर ढाल। प्रश्न में एक बार आया था, ठीक है, प्रश्न में एक बार इसको पूछ चुका है। उसके बाद देखिएगा उदयपुर पठार रायगढ़, ठीक है, उदयपुर पठार रायगढ़ जिले के उत्तर पश्चिम मध्यवर्ती भाग में स्थित है। जो उदयपुर का जो पठार है, ठीक है, रायगढ़ जिले के उत्तर पश्चिम में, रायगढ़ जिला यहाँ पे होगा, उत्तर पश्चिम मतलब इधर होगा आपका, ठीक है, उदयपुर का पठार, इसी को इसी ही है छुरी उदयपुर की पहाड़ियाँ। तो यही जो उदयपुर का पठार है रायगढ़ के पश्चिमी भाग में, कहाँ पे, रायगढ़ के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित है, ठीक है, रायगढ़ के उत्तर पश्चिमी भाग में वो स्थित है। और अब हम छुरी उदयपुर की पहाड़ी के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, यहाँ से प्रश्न आने की संभावनाएं रहती है। तो छुरी उदयपुर की पहाड़ी यहाँ पे लिखे हैं, इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। इसके बारे में जाने तो एक विस्तार पूछा जाएगा, तो विस्तार इसका हो जाएगा कोरबा जिला में, ठीक है, कोरबा के साथ साथ ये मिलेगा सरगुजा और रायगढ़ में, ठीक है, सरगुजा और रायगढ़, ठीक है, सरगुजा और रायगढ़ में छुरी उदयपुर की पहाड़ियां दिखेगी। रिहंद नदी का उद्गम जो है यही छुरी उदयपुर से माना जाता है। जो रिहंद नदी का जो उद्गम है यहीं से माना जाता है, इसी के हिस्से से। कहाँ से? रिहंद नदी, ठीक है, रिहंद नदी का जो उद्गम है इसी के एरिया से माना जाता है, ठीक है। अब देखते हैं, आप कई बार आप छुरी हिल्स नाम सुने होंगे, इसी को कहा जाता है छुरी हिल्स। जैसे छुरी उदयपुर की पहाड़ियां को ही छुरी हिल्स कहा जाता है। छुरी हिल्स के पश्चिम भाग में हसदो नदी तथा पूर्वी भाग में मांड नदी बहती है, ठीक है। ये छुरी उदयपुर की पहाड़ियां हैं, तो छुरी उदयपुर के पश्चिम भाग में हसदो देख लीजिए, ये छुरी उदयपुर की पहाड़ी है, यहाँ से आपका आ जाएगा हसदो, ठीक है। इमेज में देखते रहिएगा, मैं थोड़ा कलर चेंज करके आपको बताता हूँ। ये देखिए, ये एक नदी आएगा, ये होगा हसदो, ठीक है, और इसका जो पूर्वी भाग में आ जाएगा ये हो जाएगा इसका मांड नदी। तो छुरी और उदयपुर के अगल बगल, जैसे हम ये मान सकते हैं ये छुरी उदयपुर की पहाड़ियां है, तो इसके पश्चिम भाग में निकलेगा हसदो और पूर्वी भाग से निकलता है मांड नदी, ये मांड हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा हसदो नदी, ठीक है, ये हो जाएगा हसदो नदी। छुरी पहाड़ी के उत्तर में एक महादेव पहाड़ी है, कई बार ये प्रश्न अभी तक आया नहीं है। छुरी के उत्तर में क्या है? एक महादेव पहाड़ी है, महादेव, ठीक है, क्या पहाड़ी है? महादेव की पहाड़ी है, महादेव की पहाड़ी है, ठीक है। तो इतने सारे क्वेश्चन आपके बनने की संभावनाएं रहती है इस ओर, ठीक है। इतने सारे प्रश्न जो है आपके सीमांत उच्च भूमि से बनने की पूर्ण रूप से संभावनाएं रहती है। अब इसके हम देख लेते हैं रायगढ़ के मैदान के बारे में चर्चा कर लेते हैं। बिलासपुर रायगढ़ के मैदान, यहाँ से भी हमारे उच्च भूमि के आसपास आता है, ठीक है, उच्च भूमि का ये भी हिस्सा है हमारे रायगढ़ का मैदान। तो ये जो बिलासपुर रायगढ़ का जो मैदान है आपके बिलासपुर, जांजगीर चांपा और सक्ती में है, ठीक है। यह है रायगढ़ का मैदान, रायगढ़ का मैदान, ठीक है। तो रायगढ़ के मैदान जो है, ठीक है, बिलासपुर रायगढ़ का मैदान, सॉरी ये बी एस पी रायगढ़ का मैदान, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये वाला हिस्सा। जिला पूछा जाएगा तो सीधे बिलासपुर आ जाएगा, जांजगीर चांपा, सक्ती और रायगढ़, ठीक है। तो इसमें जिला आ जाएगा बी एस पी, जांजगीर चांपा, सक्ती और रायगढ़, ये चार जिलों में फैला हुआ है राय, रा, बिलासपुर रायगढ़ का मैदान, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, अब मैकल श्रेणी के बारे में हम चर्चा करते हैं कि मैकल श्रेणी क्या चीज है, ठीक है। मैकल श्रेणी के बारे में चर्चा करते हैं तो देखिए छत्तीसगढ़ के पश्चिमी भाग और महानदी, ठीक है, महानदी बेसिन के पश्चिम भाग में भी मैकाल श्रेणी पाया जाता है। इतना वाला देखिए, जहां से मेरा ग्रीन ये चल रहा है, ये पूरा आपका मैकल श्रेणी कहलाता है, ठीक है। ये जितने भी हैं ये आपके पूरे मैकल श्रेणी कहलाता है। छत्तीसगढ़ के पश्चिमी भाग में है, साथ में महानदी बेसिन के पश्चिमी भाग में इसको इसको इसके दर्जा दिया गया है। अब मैकल श्रेणी के बारे में कुछ चर्चा करते हैं तो मैकल श्रेणी जो है इसका विस्तार देख लेते हैं।
ठीक है, इसका विस्तार देख लेते हैं, विस्तार कौन कौन से जिलों में है, तो इसका विस्तार है राजनांदगांव, ठीक है, राजनांदगांव के बाद है इसका कवर्धा, कवर्धा जिले में है, कवर्धा के बाद लोरमी और पेंड्रा तक फैला है ये, लोरमी और पेंड्रा तक ये फैला हुआ है। ठीक है, ये देखिए यहाँ नीचे से स्टार्ट है, तो देखिए नीचे से स्टार्ट है राजनांदगांव, तो ऊपर आपके ये लोरमी पेंड्रा तक फैला हुआ है। ठीक है, अब इसमें कुछ ना विशेष चोटियां पाई जाती है, या फिर ढाल देख लेते हैं कि इसका ढाल किस ओर है। ठीक है, इसका जो ढाल है, क्योंकि यहाँ से नदियां निकल रही है इस ओर, देखिए ये न, ये नदियां निकल रही है, तो इसका ढाल किस ओर हुआ, तो ये हो जाएगा पश्चिम से पूर्व की ओर, या फिर एक लाइन में लिख दीजिए पूर्व की ओर इसकी ढाल है। ठीक है, पूर्व की इसकी ढाल है। अब देखिए ये पूरे पहाड़ी इलाका है, तो पहाड़ी इलाका होता कैसा है, ये देखिए ये पहाड़ी इलाका है, कुछ ऊंचे कुछ नीचे। इस पूरे को हम कंप्लीट क्या कह रहे हैं, ये पूरा मैकल श्रेणी है, लेकिन इस मैकल श्रेणी का भी एक कोई एक अधिकतम ऊंचाई वाला क्षेत्र होगा। ठीक है, इस मैकल श्रेणी का भी कोई एक अधिकतम ऊंचाई वाला श्रेणी होगा या फिर उच्च चोटी होगा। इसी चोटी को क्या कहा जाता है, इस चोटी का नाम है बदरगढ़, बदरगढ़। ठीक है, बदरगढ़ की जो ऊंचाई है ग्यारह सौ छिहत्तर मीटर है। अभी प्रश्न आपको पूछने पूछने को देख सकता है। और छत्तीसगढ़ के पश्चिमी हिस्से का सबसे ऊंचा चोटी बदरगढ़ है, जो मैकाल श्रेणी में स्थित है। ऊंचाई पूछेगा तो ग्यारह सौ छिहत्तर मीटर। ठीक है, अब इस मैकल श्रेणी का एक और विशेषता ये है कि ये वृष्टि छाया प्रदेश में आता है। इसके जो मैकल श्रेणी के जो पूर्वी भाग है, ठीक है, वृष्टि छाया प्रदेश में आएगा। वृष्टि छाया प्रदेश कौन सा हिस्सा, पूर्वी हिस्सा। ठीक है, मैकल श्रेणी का पूर्वी हिस्सा कौन सा हो गया, ये वाला हिस्सा, ये पूर्वी हिस्सा। अब होता कैसा है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए, हम इसको वृष्टि छाया प्रदेश क्यों कहते हैं, है ना। कुछ भी सीखा है तो उसको रीजन सहित समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए यहाँ से हवाएं आती है, ठीक है, यहाँ से ठंडी हवाएं आती है, गर, गर्म हवाएं आती है। ये गर्म हवाएं ऊपर उठती है और बरस जाती है यहीं पे, लेकिन ये पहाड़ी बहुत ऊपर होने की वजह से हवाएं इस ओर प्रवेश कम या नहीं कर पाती है, और कम कर पाती है मतलब उसमें वायु की सॉरी उसमें नमी की मात्रा कम हो जाए रहती है या फिर बहुत कम होता है। इस वजह से इस एरिया में पानी की कमी हो जाती है। कौन सी पानी या फिर वर्षा की कमी हो जाती है। इस वजह से इतने हिस्से को हम वृष्टि छाया प्रदेश कहते हैं। तो छत्तीसगढ़ के मैदानी हिस्से या फिर छत्तीसगढ़ के बेसिन के पश्चिम दिशा में वृष्टि छाया प्रदेश होने का एकमात्र कारण है मैकल श्रेणी का होना। ठीक है, मैकल श्रेणी के होने की वजह से ये वृष्टि छाया प्रदेश के हिस्से में आता है। अब इसकी स्थिति देख लेते हैं। स्थिति अगर छत्तीसगढ़ के हिसाब से देखें या फिर महानदी छत्तीसगढ़ के मैदान के हिसाब से देखें तो भी ये पश्चिम दिशा में आता है, ठीक है, पश्चिम दिशा में आता है, ठीक है। अब देखिए ये मैकाल श्रेणी भाग किसका है, ठीक है, ये भी किसी किसी का भाग होगा, तो मेन इसका भाग कौन है, तो ये सतपुड़ा का भाग है, ठीक है, इसका भाग है ये सतपुड़ा का भाग है, ठीक है। ये सतपुड़ा जो मध्य प्रदेश में हम सतपुड़ा पढ़ते हैं उसी का ये भाग है। अब यहाँ पे देख लीजिए, यदि ये वृष्टि छाया प्रदेश है तो कौन कौन से जिले इस पे कवर होते हैं, तो लगभग आपके जो कवर्धा जिले हैं, ठीक है, और राजनांदगांव जिले के कुछ हिस्से, अधिकतम जो कवर्धा जिला है वो वृष्टि छाया प्रदेश के चपेट में आ जाता है। साथ साथ आपके जो थोड़ा बहुत मुंगेली है, ठीक है, मुंगेली और राजनांदगांव भी थोड़ा हिस्सा आएगा वृष्टि छाया प्रदेश में, ठीक है। अब ये कई बार ये जल विभाजक का भी काम करता है। जल विभाजक, जल विभाजक का मतलब समझते हैं, जल विभाजक का मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं कि ये एक पर्वत है, ठीक है, एक पर्वत है और एक नदी इधर बह रही है और एक नदी इधर बह रही है, तो ये दोनों नदी आपस में नहीं मिल पाए, या फिर ये दोनों जो अपवाह तंत्र है आपस में नहीं मिल पाएंगे, तो ये बीच का जो हिस्सा है, ये बीच का जो पर्वत है, ये जल विभाजक का काम करता है। उसी प्रकार से ये जो मैकल श्रेणी भी जल विभाजक का भी काम करता है। तो किसके किसके मध्य जल विभाजक का काम करता है ये, तो ये शिवनाथ नदी और वेनगंगा, ठीक है, वेनगंगा इस ओर बहती है, ठीक है, और शिव शिवनाथ नदी का बहाव इधर है, देख लीजिए ये शिव ये शिव शिवनाथ नदी, तो ये शिवनाथ नदी के बहाव, तो किसके किसके मध्य है, शिवनाथ और वेनगंगा, ठीक है, शिवनाथ और वेनगंगा के नदियों के क्या कहे ये हमारे जल विभाजक का काम करता है, ठीक है, जल विभाजक का ये काम करता है। वन अगर देखा जाए तो इसमें साल वृक्ष अधिक मिलते हैं, साल वृक्ष इसमें अधिक देखने को मिलती है। इतने सारे प्रश्न आपको एग्जाम में कहीं ना कहीं से पूछे जाने की पूर्ण संभावनाएं रहती है, ठीक है। तो हमने क्या सीखा, जो मैकाल श्रेणी है सतपुड़ा पर्वत का पूर्वी कगार है, ठीक है, सतपुड़ा का कगार तो है, कगार मतलब होता है लास्ट छोर, ठीक है, कगार का मतलब होता है लास्ट छोर। कैसे बताऊं, देखिए ये पठार है, मतलब ये मान लेते हैं ये बहुत बड़ा पर्वत है, एक से दो राज्यों में फैला है, तो ये लास्ट हिस्से को हम कहेंगे कगार या फिर किराना, सॉरी किनारा। कगार का मतलब होता है किनारा, क्या होता है, कगार का मतलब होता है किनारा। तो ये सतपुड़ा का पूर्वी किनारा है या फिर पूर्वी कगार है, ठीक है। और हमने इसमें क्या सीखा, जो छत्तीसगढ़ बेसिन के पश्चिम भाग में एक दीवार की तरह खड़ा हुआ है, ठीक है, ये छत्तीसगढ़ बेसिन है पूरा, यहाँ ये दीवार के रूप में खड़ा हुआ है, ठीक है।
शिवनाथ और वेनगंगा का जल विभाजक का काम करता है, ठीक है। इस पर्वत की श्रृंखला में घने वृक्ष पाए हो, जो आपके अगर आप देखोगे ना डोंग डोंगरगढ़ में, तो वह बहुत आपको घाटियां देखने को मिलेगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा घाटियां देखने को मिलेगी। और इसी अमरकंटक में आपका पाया जाएगा, सॉरी इसी मै, मैकल में आपको पाया जाएगा अमरकंटक, अमरकंटक, ठीक है। अमरकंटक मिल जो है अमरकंटक जो है मैकल श्रेणी का ही भाग है, या मैकल श्रेणी में ही अमरकंटक पाया जाता है। साथ में जो चिल्फी श्रेणी है ये भी मैकल श्रेणी का ही भाग है। क्या श्रेणी है? चिल्फी श्रेणी, चिल्फी घाटी, इसको हम चिल्फी घाटी के भी नाम से जानते हैं। ये भी मैकल श्रेणी का ही भाग है, ठीक है, ये भी हमारे मैकल श्रेणी का ही भाग है। तो इसके प्रकार से आपको इतना सारा मैकल श्रेणी में आपको याद करना है, जो कहीं ना कहीं आपको कभी ना कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला हम देखते हैं इसकी दक्षिणी उच्च भूमि। अब दक्षिणी उच्च भूमि में क्या क्या आ जाएगा, तो इसके अंतर्गत आपके राजनांदगांव हो गए, बालोद है, दुर्ग है, इनमें जितने भी उच्च भूमियां हैं, ठीक है, ये सभी के सभी दक्षिणी उच्च भूमियों के हिस्से आते हैं, ठीक है। इसमें सभी के सभी जो है दक्षिणी उच्च भूमि के भाग में आ जाएगा। अब दक्षिणी भूमि में देखते हैं दुर्ग का सीमांत भूमि देखते हैं, दुर्ग का सीमांत भूमि, ठीक है। दुर्ग के सीमांत भूमि के बारे में चर्चा करते हैं। तो ये आपको कहाँ मिलेगा? डोंडी लोहारा बालोद में, डोंडी लोहारा बालोद, ठीक है। तो दुर्ग के सीमांत उच्च भूमि में क्या क्या आ जाएगा? डोंडी लोहारा बालोद, ठीक है। साथ में आ जाएगा आपके अंबागढ़ जो चौकी है, ठीक है, मैं अंबागढ़ के लिख देता हूँ, अंबागढ़ चौकी, ठीक है, ए बी सी अंबागढ़ चौकी। तो अंबागढ़ चौकी का जो हिस्सा है वो भी दुर्ग सीमांत भूमि आ जाएगा। इसकी जो पहाड़ियां आ जाएगी दुर्ग सीमांत भूमि में, तो ये हो जाएगा आपके दल्ली राजहरा का जो पहाड़ियां है, ठीक है, ये भी आपके दक्षिणी उच्च भूमियों का हिस्सा कहलाएगा, ठीक है, दक्षिणी उच्च भूमि का हिस्सा कहलाता है, ठीक है। और कुछ कुछ पहाड़ियां क्या आ जाएगा इसमें आपके राजहरा की जो पहाड़ी है, ठीक है, राजहरा की जो पहाड़ी है, राजहरा राजहरा की जो पहाड़ी आएगी, खरखरा तांदुला जो नदी है ये हमारे दक्षिणी उच्च भूमि के हिस्से में आते हैं, ठीक है। महासमुंद के जो कुछ भाग है, गरियाबंद के कुछ भाग हैं, जैसे ये दुर्ग उच्च भूमि है, गरियाबंद है, देखिए धमतरी गरियाबंद जाएंगे तो भी बहुत बीहड़ जंगल वाला एरिया है। तो गरियाबंद में जो ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, पठार हैं, जहां आपको बहुत सारे झरने देखने को मिलते हैं, देखने को मिलते हैं, वो भी हमारे दक्षिणी उच्च भूमि का ही हिस्सा है, ठीक है। क्या है वो भी हमारे दक्षिणी उच्च भूमि का मेनली हिस्सा देखने को मिलता है। अब हम अगला चर्चा करेंगे पूर्वी उच्च भूमि के बारे में, ठीक है। संभवतः ये हमारे आज का लास्ट टॉपिक होगा, दक्षिणी उच्च भूमिया, ठीक है, सॉरी पूर्वी उच्च भूमिया। तो पूर्वी उच्च भूमि में आपका आ जाएगा रायपुर की उच्च भूमि आ जाएगी, ठीक है। इसके शामिल क्या हो जाएगा, रायपुर, की उच्च भूमि, ठीक है। साथ में जो बल बलौदा बाजार है, बलौदा बाजार की उच्च भूमि में आपका आ जाएगा तो सोना खान की पहाड़ी, सोना खान, सोना खान है। और यही आपके गिरौदपुरी का जो पठार है है ना, छाता पहाड़, ये भी इसमें आ जाएगा, छाता पहाड़, ठीक है, क्योंकि ये पूर्वी हिस्से में है, इसलिए पूर्वी हिस्सा का होने की वजह से हम इसको इसमें पूरा पूरा इसमें लेकर चल रहे हैं, ठीक है। छाता पहाड़ आ जाएगा इसमें। साथ में देखिए यहाँ पे कुछ सोनबेरा का पठार है, सोनबेरा का पठार भी कहा जाता है। पूर्वी हिस्से में आपके एक सोनबेरा का पठार आएगा, सोनबेरा का पठार, ठीक है, सोनबेरा का पठार आएगा। अब इस सोनबेरा का पठार पूछा जाएगा तो इसका विस्तृत जो है गरियाबंद, वास्तविक में जो सोनबेरा का पठार है ये हमारे उड़ीसा जिला से संबंधित है, लेकिन कुछ जो हिस्सा है ये आपके गरियाबंद और महासमुंद में भी आता है, ठीक है। जो सोनबेरा का पठार है मेनली इसका जो अधिकतम भाग है वो उड़ीसा में है, लेकिन कुछ भाग गरियाबंद और महासमुंद में भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। साथ में आपके सो सोना खान की पहाड़ी, बलौदा बाजार में जो है वो आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें मध्य आपका आ जाएगा पूर्वी महासमुंद हो गया, धमतरी हो गया, तांदुला नदी जो है महानदी घाटी में जो है है ना, इसके कुछ कुछ हिस्से भी इसमें आते हैं, ठीक है। ये मान लीजिए ये जितने भी हिस्से इधर आएंगे इस साइड में, जितने भी आपको पठार पर्वत दिखेंगे ये सभी के सभी पूर्वी उच्च भूमियां कहलाएंगी, जिसमें धमतरी का जो सिहा सिहा पर्वत है, ठीक है, महासमुंद में आप देखोगे पर्वत सोनबेरा का पठार है, बलौदा बाजार में जो छाता पहाड़ है, सोना खान का पठार है, है ना, सोना खान का पठार है, ये सब चीजें आ जाएगी पूर्वी उच्च भूमियों में, ठीक है, पूर्वी उच्च भूमि में आ जाएगी। कुछ कुछ पठार के नाम देख लेते हैं, हो सकता है आपके कभी कभी एग्जाम में आ जाए, ठीक है। एक इसमें दिया गया है बुक में बोर्डा का पहाड़, ये कभी आज तक क्वेश्चन में पूछा नहीं गया है, हो सकता है पूछ दे। ये कौन का ये किसका हिस्सा है, तो ये भी हमारे पूर्वी हिस्से में आता है, ठीक है, ये भी क्या आता है, पूर्वी हिस्से में आता है, ठीक है। तो इतने सारे हैं जो है, इसमें सिहावा भी लिख लीजिए, सिहावा। तो ये जो सिहावा पर्वत है ये भी हमारे यहाँ पे आ जाएगा, पूर्वी उच्च भूमि में आ जाएगा। बाकी अगले चैप्टर में अलग से देखेंगे कि कौन सा पठार कौन से जिला में है, किस भूभाग में आते हैं छत्तीसगढ़ का, वो हम अलग से देखेंगे, ठीक है। अगर सिहावा पर्वत की बात करें तो सिहावा पर्वत आपका आ जाता है धमतरी में, धमतरी में, ठीक है, धमतरी में सिहावा पर्वत आता है। इसका पुराना नाम कभी कभी पूछा जाता है, तो सिहावा का पुराना नाम है सुक्तमती, क्या नाम है? सुक्तिमती, सुक्तिमती इसका नाम है। इसका उद्गम कभी पूछा जाता है तो इसका उद्गम हो जाएगा महानदी का, यहाँ यहीं से महानदी निकलती है। दूसरी बात, सिहावा से निकलता है महानदी, सिहावा से कहाँ निकलता है? महानदी मिलता है। तो इतने चीजें हैं आपको छत्तीसगढ़ की जो पश्चिमी जो महानदी एरिया है, महानदी बेसिन या फिर मैदान के चारों ओर जितने भी ऊंचे ऊंचे पठार हैं, ये आपको याद रखना चाहिए। ये इमेज से याद करेंगे, देखिए तो पश्चिम में आपका मैकाल आ जाएगा, ठीक है, उत्तर पूर्वी या फिर उत्तर पश्चिम में आ जाएगा पेंड्रा लोरमी का पठार, छुरी उदयपुर की पहाड़ियाँ, बिलासपुर रायगढ़ का मैदान है। उसके बाद यहाँ आपको चंवर ढाल मिलेगी, इस प्रकार की पहाड़ियाँ रहती है, चंवर ढाल जो रायगढ़ में मिलेगा, ठीक है। नीचे आएंगे तो आपको दुर्ग उच्च भूमि की पहाड़ियाँ दिखेंगी, ठीक है। उसके बाद है धमतरी में जो सिहावा पर्वत है, महासमुंद है, बलौदा बाजार में जो कुछ पठार है, कौन सा पठार है? बलौदा बाजार में सोना खान छाता पहाड़, ठीक है। तो इतने सारे जो उच्च भूमियां हैं इसके बारे में आपको पढ़ना है। हो सकता है एग्जामिनर कभी कभी इस प्रश्न से उठा दे, यहाँ से प्रश्न आने की संभावनाएं रहती है, ठीक है। इसके बाद हम अगला करेंगे दंडकारण्य के बारे में कि छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य की जो भू अवस्थिति है वो कैसी है, वहाँ पे कितने मैदान है, कितने ऊंचे ऊंचे पठार है, पर्वत है और क्या चीजें वहाँ पे मिलती है। दूसरी बात, हमने आज क्या पढ़े हैं, सीमांत उच्च भूमि या फिर महानदी बेसिन। महानदी बेसिन केवल चूना और डोलोमाइट, क्या चीज है? डोलोमाइट, इसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। चूना और डोलोमाइट के लिए प्रसिद्ध है सीमांत उच्च महानदी का बेसिन। तो आप कहाँ यहीं भी जाएं, इस महानदी बेसिन के आसपास आप रहेंगे तो आपको चूना प्रधान मिलेगा। ऊपर जाएंगे तो आपको कोयला और बॉक्साइट मिलेगा, ठीक है। नीचे जाएंगे तो आपको अधिकतर मिलेगा आपको लोहा वगैरह, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।